हेलो एवरीवन, तो अब इस वीडियो में हम समझेंगे staffing is a part of HRM. अब आप मुझसे पूछो यार HRM क्या होता है? HRM होता है Human Resource Resource Management. देखो इस चीज को समझो कि एक बहुत बड़ी कंपनी होती है, आपने बेसिकली छोटे मोटे कंपनीज, छोटे मोटे बिजनेसेस या दुकानें देखी होंगी। उनमें क्या होता है, जो कम, जो दुकान का ओनर है, कंपनी का ओनर है, वो खुद ही सारे काम कर लेता है, वो खुद ही recruitment कर लेता है, लोगों को ढूंढता है, फिर उनमें से किसी को सेलेक्ट कर लेता है, उनको खुद ही पे कर लेता है। बट एक बड़ी कंपनीज में एक स्पेशल डिपार्टमेंट होता है इन सारे कामों के लिए, जिसे हम कहते हैं ह्यूमन रिसोर्स डिपार्टमेंट, और उसके जो मेंबर्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं ह्यूमन रिसोर्स मैनेजर्स। तो देखो एक Human Resource Manager को बहुत सारे काम करने होते हैं और उन कामों में से एक काम है staffing. तो अब आप मुझसे पूछो कि अगर मेरे से कोई गलती से आके पूछ ले बच्चा कि staffing और Human Resource Management में क्या फर्क होता है, तो मैं कहूंगा कोई फर्क नहीं होता। Staffing Human Resource Management का एक पार्ट है। एक Human Resource Manager को कई सारे काम करने होते हैं जिसमें staffing एक पार्ट है। जैसे एक पिज्जा बनाने वाले को उसका बेस डालना होता है, उसमें मोज़रेला डालना होता है और उसमें वेजिटेबल्स डालनी होती है, जो कि पिज्जा मेरा फेवरेट है। तो जो वेजिटेबल्स हैं वो एक तरीके से staffing है, बट एक पिज्जा बनाने के लिए आपको और भी कई सारी चीजें करनी पड़ती हैं। तो ऐसे ही एक Human Resource Manager को और कई सारी चीजें करनी है। क्या करनी है वो हम पढ़ते हैं। एक Human Resource Manager को क्या क्या एक्टिविटीज करनी होती है। पहला होता है recruitment. Recruitment मैं ज्यादा नहीं समझाऊंगा, वो आप पुरानी वीडियोस में ऑलरेडी देख चुके होंगे, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो पुरानी वीडियोस नहीं देखी तो पहले वो देख के और फिर इस पे आना। अगला है analysing jobs and and collect info to create job description. मतलब क्या है कि मानो एक Human Resource Manager के पास टेक या जिसे हम कहते हैं रिसर्च डिपार्टमेंट से आई कि यार हमें एक साइंटिस्ट चाहिए। तो अब Human Resource Manager को तो पता नहीं क्या साइंटिस्ट, कैसा साइंटिस्ट चाहिए, क्या होता है साइंटिस्ट, उसे तो बस लोगों को हायर करना आता है, इंटरव्यू लेने आते हैं। तो वो क्या करेगा, जो भी बंदे ने रिसर्च डिपार्टमेंट में कहा है कि हाँ भाई साइंटिस्ट चाहिए हमें एक, वो उसका बैठ के उससे बातचीत करेगा, एनालाइज करेगा कि क्या जॉब है और समझेगा कि क्या-क्या इंफॉर्मेशन चाहिए, उससे सारी लेगा जॉब डिस्क्रिप्शन बनाने के लिए। मतलब उससे समझेगा बंदे से कि हाँ यार क्या बंदे की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, किस चीज में उसने पोस्ट ग्रेड कर रखी हो, किस चीज में उसने अंडर ग्रेड कर रखी हो, कहाँ से उसने किस कॉलेज से कर रखी हो, तो और किस डिसिप्लिन में कर रखी हो, उसने इंजीनियरिंग कर रखी हो या उसने फूड इंजीनियरिंग कर रखी हो, उसने मैकेनिकल इंजीनियरिंग कर रखी हो। तो जो Human Resource Manager है वो पूरा समझता है कि क्या जॉब है और क्या-क्या हमारी रिक्वायरमेंट है जो भी डिपार्टमेंट ने रिक्वेस्ट करी है बंदे की।
अगला है developing compensation and incentive plan. इसको भी हम पुरानी वीडियोस में कर चुके हैं कि एक hr manager का ही काम होता है कि ये डिसाइड करना कि क्या एम्प्लॉय को पेमेंट होनी चाहिए और क्या उसका इंसेंटिव प्लान होना चाहिए। अगर आप पूछो मुझसे इंसेंटिव और सैलरी में क्या फर्क होता है, देखो इंसेंटिव वो पैसा होता है, वो पेमेंट होती है जो हम देते हैं ओवर एंड अबव सैलरी। मतलब क्या है, अगर किसी एम्प्लॉय ने स्टैंडर्ड से ऊपर परफॉर्म किया है या फिर अच्छा परफॉर्म किया सिंपल वर्ड्स में, तो हम उसे एक्स्ट्रा रिवॉर्ड देते हैं, हम उसको थोड़ा फालतू पैसे दे देते हैं कि चल यार तूने अच्छा काम किया तो ये ले कुछ बोनस या कुछ तू वेकेशन मनाया, तो ये हमारा इंसेंटिव प्लान होता है। अगला है training and development of employee. देखो ट्रेनिंग और डेवलपमेंट की वर्कशॉप कंडक्ट कराना और जो वर्कशॉप एम्प्लॉयज के लिए मोस्ट अप्रोप्रिएट हो उस बंदे को बुलाना और एक अच्छी सी वर्कशॉप कराना और अच्छी ट्रेनिंग कराना, ये भी एक hr manager का ही काम होता है, इस सारे अरेंजमेंट को करना। अब अगला है maintaining labour and union relations. ये क्या कहता है कि हमारे जो लेबर है और हमारे जो लेबर यूनियंस होते हैं उनसे एक अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करके रखना ताकि वो स्ट्राइक्स पे ना जाए या फिर हमारे साथ कोऑपरेट करके चले। जैसे अगर आपने रिसेंटली सुना हो तो डीयू में बहुत ज़्यादा डीयू के टीचर्स जो हैं, दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो लेक्चरर्स थे वो स्ट्राइक पे चले गए थे। क्यों? क्योंकि उनको टेम्परेरी से परमानेंट लेक्चरर नहीं बनाया जा रहा था और उनको यूजीसी यानी यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन और डीयू से कमांड आई थी कि उन्हें और ज़्यादा आवर्स काम करना पड़ेगा कॉलेज में, तो वो स्ट्राइक पे चले गए थे। तो इन स्ट्राइक्स को हैंडल करना और ऐसे कोई स्ट्राइक फ्यूचर में ना हो, इन सबको चीज़ों को हैंडल करना काम होता है Human Resource Management का और इनसे एक अच्छा रिलेशनशिप बिल्ड करके रखने का। अगला है हैंडलिंग ग्रीवेंसेस एंड कंप्लेंट्स। देखो सबसे पहले आप में से मोस्टली लोग पूछोगे भाई prince ग्रीवेंसेस का क्या मतलब होता है? ग्रीवेंसेस का मतलब होता है दुख दर्द, दुख और दर्द। देखो ये क्या कहता है कि अगर कोई एम्प्लॉय को कोई दुख है, कोई दिक्कत है, कोई समस्या है, तो हमें उस चीज को समझना चाहिए और उसको एड्रेस करना चाहिए। जैसे कोई एम्प्लॉय आता है, वो कहता है यार मैं बीमार चल रहा हूँ, मैं नहीं आ पाऊंगा, या कोई एम्प्लॉय आके कहता है कि मेरे घर में कोई बीमार है, मुझे उसके लिए एडवांस सैलरी चाहिए, तो हमें उसकी समस्या को समझना चाहिए, उसके दुख को समझना चाहिए और उसको एड्रेस करना चाहिए। अगला है कि आप हैंडलिंग ग्रीवेंसेस एंड कंप्लेंट्स। अगर कोई एम्प्लॉय कंप्लेंट कर रहा है तो उसको कंप्लेंट को एड्रेस करना। मतलब क्या है, किसी लड़की ने कंप्लेंट कर दी कि इस बंदे ने मुझे टीज किया है, तो उस केस में उस लड़के की तरफ एक्शन लेना। या किसी एम्प्लॉय ने कंप्लेंट कर दी कि यार जगह जो है हमारी, जो हमारा डेस्क है वो बड़ा गंदा गंदा सा रहता है, तो फिर वहां पे साफ सफाई रखाना, तो ऐसी कंप्लेंट्स को हैंडल करना। अगला है providing social security and welfare of employees. अब आप मुझसे पूछो सोशल सिक्योरिटी क्या होता है, इसमें कई सारी चीजें आती हैं, जैसे रिटायरमेंट बेनिफिट देना, रिटायरमेंट के बाद पेंशन देना, या फिर सोशल सिक्योरिटी में आता है जॉब सिक्योरिटी भी देना। जॉब सिक्योरिटी एज इन की एम्प्लॉय को वादा करके रखना कि यार आपको अगर मंदे का सीजन आए, हमारे पास काम नहीं हो तो आपको फायर नहीं कर दिया जाएगा। और वेलफेयर मतलब क्या है, एक hr manager का ही काम होता है कि वो एम्प्लॉयज़ को सोशल सिक्योरिटी इंश्योर करे और उनके भले के बारे में सोचे। अगला है डिफेंडिंग कंपनीज इन लॉसूट्स। इसका यह मतलब है, देखो कई बार हमारी कंपनी के एम्प्लॉयज जो होते हैं वो कंपनी को छोड़ने के बाद हमारे ऊपर केस कर देते हैं किसी भी ग्राउंड पे कि हम मुझे सैलरी नहीं दी या इन्होंने मुझे सर्टिफिकेट ऑफ एक्सपीरियंस नहीं दिया या फिर इन्होंने मेरे साथ बदतमीजी करी। तो ऐसे केसेस में जो एम्प्लॉय होता है वो लेबर कोर्ट में जाके केस कर देता है कंपनी के ऊपर। तो ये एक hr manager का काम होता है कि हमारे लॉयर को समझाना कि क्या-क्या हुआ था, पुराना पूरा सिनेरियो समझाना और समझाना कि कैसे हमारी कंपनी की गलती नहीं थी और कैसे हम कोर्ट में उस बंदे के खिलाफ केस लड़े। तो ये है हमारी activities of a human resource manager. तो अगर आपने नोटिस किया हो कि staffing की कई सारी चीजें यहाँ पे रिपीटेड है, क्योंकि मैंने जैसे पहले ही बताया था staffing hr management का पार्ट है। तो यार प्लीज वीडियो को लाइक करना और, अ, मुझे कमेंट्स में बताना आपको क्या समझ में आया नहीं आना है, तो कमेंट्स में प्लीज रिव्यू देना। तो बाय।